कर्नाटक में देश के गृह मंत्री अमित शाह पर FIR दर्ज, चुनाव आयोग से शिकायत। हमने आपको खबर दिखाई कि किस तरीके से भरी रैली में गृह मंत्री अमित शाह ने कहा कि अगर कर्नाटक में कांग्रेस की सरकार बन गई तो पूरा प्रदेश दंगाग्रस्त होगा। इस बयान को देने के बाद अमित शाह बुरी तरह से फंसते हुए नजर आ रहे हैं। खबर देखिएगा पत्रिका की, इसमें लिखा हुआ है कि कांग्रेस ने अमित शाह के खिलाफ दर्ज कराई FIR और की चुनाव आयोग से शिकायत। तो कांग्रेस ने अमित शाह के इस बयान के बाद अमित शाह के खिलाफ मोर्चा खोल दिया है। कांग्रेस का कहना है कि ये भाषा है गृह मंत्री की कि हार की डर दिखाई दे रहा है, बौखलाहट दिखाई दे रही है, तो भरे मन से डरा रहे हैं, धमका रहे हैं, लेकिन कर्नाटक की जनता डरने वाली नहीं है। वहीं दूसरी तरफ आपको बता दूं कि कर्नाटक में ही अमित शाह ने ये बयान दिया था और अब कर्नाटक में ही FIR भी दर्ज हो चुकी है। पहले ही हालत खराब थी, अब और भी ज्यादा हालत खराब होती हुई दिखाई दे रही है। तो जब कांग्रेस नेता रणदीप सुरजेवाला FIR दर्ज करने के लिए पहुंचे तब उन्होंने क्या कहा, सबसे पहले आप उनका ये बयान ध्यान से सुनिए। इसके बाद आपको बताते हैं कि कांग्रेस ने कैसे अमित शाह के खिलाफ मोर्चाबंदी कर दी है।
Shri D K Shivakumar ji, myself, my colleague Gaurav Vallabh ji, all the leaders of the party, we have given a FIR against Union Home Minister Shri Amit Shah to be lodged in the High Grounds Police Station and action to be taken against Shri Amit Shah for spreading hatred.
तो रणदीप सुरजेवाला का कहना है कि कांग्रेस ने अमित शाह के खिलाफ देश में नफरत फैलाने के खिलाफ FIR दर्ज की है। ये अपने आप में बड़ा मामला है कि देश के गृह मंत्री के खिलाफ इसलिए FIR दर्ज की गई है कि वो नफरत फैलाता है, चुनावी भाषणों में डराता है, धमकाता है। इस तरीके के आरोपों के साथ अब कांग्रेस ने FIR जहां एक तरफ दर्ज की है, वहीं दूसरी तरफ चुनाव आयोग से शिकायत भी कर दी है। तो अमित शाह पर क्या-क्या आरोप लगाए हैं कांग्रेस ने, आपको बताती हूँ। खबर देखिएगा पत्रिका की, इसमें लिखा है कि कर्नाटक विधानसभा चुनाव के लिए 10 मई को वोटिंग होने वाली है। भाजपा कांग्रेस के साथ कर्नाटक के सभी क्षेत्रीय दल जीत के लिए एड़ी चोटी का जोर लगा रहे हैं। चुनावी मैदान में एक दूसरे को पटकनी देने के लिए राजनीतिक दल दांव पेच अपना रहे हैं। कांग्रेस ने गृह मंत्री अमित शाह के खिलाफ मोर्चा खोल दिया है। कांग्रेस नेताओं ने कर्नाटक में अमित शाह के खिलाफ केस दर्ज करवाया है। अब क्या आरोप है, इन्हें ध्यान से सुनेगा। और चुनाव आयोग से शिकायत भी की है। कांग्रेस ने शाह के खिलाफ भड़काऊ बयान देने का आरोप लगाया है। कांग्रेस नेताओं का कहना है कि अमित शाह भड़काऊ बयान देने के अलावा लोगों में दुश्मनी और नफरत को बढ़ावा देने का काम कर रहे हैं। अमित शाह पर विपक्ष को बदनाम करने का भी आरोप लगाया गया है। कांग्रेस नेता रणदीप सुरजेवाला, डॉक्टर परमेश्वर और डी के शिवकुमार ने थाने पहुंचकर गृह मंत्री अमित शाह के खिलाफ FIR दर्ज करवाई है। अमित शाह के खिलाफ बेंगलुरु के हाई ग्राउंड्स पुलिस थाने में केस दर्ज करवाया गया है। तो आरोप देखिए कितने संगीन लगाए गए हैं कि ये लोग भड़का रहे हैं, अमित शाह भड़का रहे हैं, दंगे की बात कर रहे हैं, विपक्ष को बदनाम कर रहे हैं, नफरत को बढ़ावा दे रहे हैं। गृह मंत्री अमित शाह पर इतने संगीन आरोपों के साथ कर्नाटक में केस दर्ज किया गया है। कर्नाटक में डबल इंजन की सरकार तो फ़िलहाल अभी चल ही रही है। 10 मई को वोटिंग होगी, 13 मई को नतीजे आएँगे, तब निकलकर सामने आएगा कि क्या होगा क्या नहीं होगा। लेकिन जो पोल्स बता रहे हैं कि भारतीय जनता पार्टी हारने वाली है, कांग्रेस की एक तरफा जीत होने वाली है, इसी की बौखलाहट है। कांग्रेस का कहना है कि इसी की बौखलाहट है जो कि निकलकर सामने आ रही है। अब जब जीत नहीं पा रहे हैं तो एड़ी चोटी का जोर तो लगा ही रहे थे, लेकिन अब धमकाना भी शुरू कर दिया है। फिलहाल आपको बता दूं कि सिर्फ FIR नहीं दर्ज की गई है, बल्कि चुनाव आयोग से शिकायत भी की गई है। खबर में देखिए लिखा है कि कांग्रेस अध्यक्ष डी के शिवकुमार ने चुनाव आयोग से शिकायत की है। बेंगलुरु में कर्नाटक कांग्रेस प्रमुख डी के शिवकुमार ने कहा कि केंद्रीय गृह मंत्री ने कहा है कि अगर कांग्रेस पार्टी सत्ता में आ गई तो वे सांप्रदायिक अधिकारों से प्रभावित होंगे। इस तरह का बयान दे रहे हैं। हमने इस पर चुनाव आयोग के पास जाकर शिकायत दर्ज कराई है। तो एक तरफ FIR दर्ज हुई, दूसरी तरफ चुनाव आयोग से शिकायत की गई है। 10 मई को वोटिंग होने वाली है, 13 मई को नतीजे आने वाले हैं, लेकिन उसके पहले ही आप देखिए कि किस तरीके से हार की बौखलाहट कथित बयानों में साफ नजर आ रही है। हमने आपको खबर दिखाई भी थी कि किस तरीके से गृह मंत्री अमित शाह ने जो बयान दिया है ये बवाल पैदा कर रहा है, लेकिन इतना बवाल हो जाएगा, FIR तक दर्ज हो जाएगी, शायद अमित शाह, अमित शाह ने भी नहीं सोचा होगा। चुनाव के ठीक पहले इतना बड़ा डैमेज लगा है। पहले ये लोग डैमेज कंट्रोल कर रहे थे, जब नेता पूर्व मुख्यमंत्री लगातार इस्तीफे दे रहे थे। अब आप देखिए कि कितना बड़ा इमेज पर डैमेज लगा है। अब इसे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी लगातार जो रैलियां करने वाले हैं उसमें कैसे कवर करेंगे, ये भी देखना दिलचस्प होगा। फिलहाल आपको बता दूं कि कांग्रेस का एक लंबा चौड़ा पोस्ट है, वो भी सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। इसमें क्या लिखा है ध्यान से सुनिएगा। लिखा है, कांग्रेस की तरफ से लिखा गया है कि देश के गृह मंत्री अमित शाह ने कर्नाटक में एक शर्मनाक बयान दिया है। शाह ने कहा कि कर्नाटक में कांग्रेस की सरकार बनी तो राज्य में दंगे होंगे। ये बयान साफ तौर से कर्नाटक के लोगों को दी गई धमकी है। इसका मतलब है कि कर्नाटक के लोगों ने अपने मन की सरकार चुनी तो उन्हें दंगे देखने पड़ेंगे। कितना अफसोसजनक है कि हमारे देश के गृह मंत्री खुले तौर पर अपने ही देश के लोगों को धमका रहे हैं, डरा रहे हैं।
ये बात अफसोसजनक इसलिए और भी ज्यादा हो जाती है क्योंकि ये भाषा किसी और की तरफ से नहीं बल्कि देश के गृह मंत्री की तरफ से बोली गई है। कोई चुटभैया विधायक नहीं है, कोई नेता नहीं है। आप सोचिए कि देश का गृह मंत्री इस तरह की बातें कर रहा है। आगे देखिए, इसमें लिखा है कि आखिर बीजेपी और इनके नेताओं को दंगे से इतना लगाव क्यों है? हमेशा नफरत फैलाना, देश में बवाल कराने पर क्यों तुले रहते हैं? अमित शाह के भड़काऊ बयान को लेकर कांग्रेस पार्टी कानूनी कार्रवाई करेगी, साथ ही इस मामले पर चुनाव आयोग में शिकायत भी दर्ज की जाएगी। बीजेपी को ये धमकी महंगी पड़ने वाली है, जनता इसका जवाब वोट की चोट से देगी। गुरु बस बसवन्ना की जी की धरती पर नफरत हारेगी। कर्नाटक अपनी प्रेम सद्भाव की संस्कृति से चलेगा, देश के लोकतंत्र से चलेगा, किसी शाह और शहंशाह के आशीर्वाद से नहीं चलेगा। तो यहाँ पर गौर करने वाली बात यह है कि गृह मंत्री अमित शाह किस तरीके की बातें कर रहे हैं, ध्यान से सुनिएगा। पहले तो उन्होंने कहा कि अगर बीजेपी सत्ता पर आ गई तो मुस्लिम आरक्षण खत्म कर देंगे, और अब कह रहे हैं कि अगर बीजेपी सत्ता पर नहीं आई, कांग्रेस सत्ता पर आ गई तो दंगे होंगे। तो दोनों तरफ से किस तरीके से आप देखिए कि कथित तौर पर डराने और धमकाने की धमकी दी जा रही है। एक तरफ विधायक कहते हैं कि अगर वोट नहीं दिया तो हम मुस्लिमों का काम नहीं करेंगे, वहीं दूसरी तरफ जेपी नड्डा कहते हैं कि अगर बीजेपी की सरकार नहीं बनी तो मोदी के आशीर्वाद से वंचित रह जाओगे। इसी तरह की बयानबाजियां लगातार की जा रही हैं। फिलहाल अमित शाह पर तो FIR दर्ज हो चुकी है। अब यहाँ पर सवाल सबसे बड़ा ये है कि अमित शाह पर क्या कार्रवाई होगी, क्या चुनाव आयोग संज्ञान लेगा, क्योंकि कांग्रेस ने तो मुहिम छेड़ दी है। फिलहाल इस पूरी खबर पर आपका क्या कहना है, अमित शाह के इस बयान पर आपका क्या कहना है, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, सब्सक्राइब पर दबाएं, बेल आइकन दबाएं ताकि हर खबर की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। मैं प्रियंका, आप देख रहे थे online news india. फिर मिलते हैं अगली खबर के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।
इस खबर को अभी लाइक करें, शेयर करें, अभी चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी जरूर दबाएं।